जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से Achievers Guru में और स्टार्ट करते हैं आज आर्थिकी 2017 के महत्वपूर्ण आंकड़े। आर्थिकी 2017 में हम पढ़ेंगे खाद्यान्न उत्पादन और खनिज उत्पादन से रिलेटेड आंकड़े, जो कि आपके Uppcs, Lower Pcs और समीक्षा अधिकारी और यूपी ट्रिपल एस सी से रिलेटेड बहुत सारे एग्जाम्स में आपके लिए महत्वपूर्ण साबित होंगे। दोस्तों, आपने अगर हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस रेड बटन पर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद इस बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। ये नोटिफिकेशन बेल है, जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँगा तो आपको एक नोटिफिकेशन मिल जाएगा। सबसे पहले देखते हैं खाद्यान्न उत्पादन के आंकड़े, जो कि भारत में कौन सा देश किस पोजीशन पे आता है खाद्यान्न के उत्पादन में। जैसे कि धान, धान में पश्चिम बंगाल जो है वो नंबर वन पोजीशन पे है उत्पादन में, पंद्रह परसेंट पूरे भारत का पंद्रह परसेंट धान का उत्पादन करता है पश्चिम बंगाल। दूसरे पे यूपी जो कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट है बारह परसेंट करता है। तीसरे पे पंजाब। अब बात करते हैं गेहूं की। गेहूं के उत्पादन में यूपी पहले नंबर पे है, पूरे भारत का उनतीस परसेंट गेहूं जो है वो यूपी से उत्पादित होता है। दूसरे पे एमपी है, थर्ड पे पंजाब है। अब बात करते हैं अरहर की दाल, मीन्स तूर की दाल भी जिसे बोलते हैं। इसके उत्पादन में एमपी पहले नंबर पे है और महाराष्ट्र दूसरे नंबर पे, थर्ड पे है कर्नाटक। फिर बात करते हैं मूंग की दाल पे, तो मूंग की दाल में राजस्थान पहले पोजीशन पे है, पूरे भारत की अड़तीस परसेंट मूंग की दाल का उत्पादन करता है राजस्थान। दूसरे पे है आंध्र प्रदेश और थर्ड पे है तमिलनाडु। अब बात करते हैं मक्का की। मक्का के उत्पादन में कर्नाटक पहले नंबर पे है, दूसरे पे एमपी है, थर्ड पे बिहार है। फिर बात करते हैं ज्वार। ज्वार के उत्पादन में महाराष्ट्र पहले नंबर पे, दूसरे पे कर्नाटक, थर्ड पे तमिलनाडु। फिर बात करते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, कुल मोटा अनाज, जिसमें ज्वार, बाजरा, चना ये सब आते हैं। तो कुल मोटा अनाज इसके उत्पादन में राजस्थान पहले पोजीशन पे है, दूसरे पे कर्नाटक है और थर्ड पे एमपी। फिर कुल खाद्यान्न, इसके उत्पादन में यूपी पहले नंबर पे है, दूसरे पे एमपी है, थर्ड पे पंजाब है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत पूछा जाता है। अब बात करते हैं बाजरा। बाजरे में राजस्थान पहले पोजीशन पे है, पूरे भारत का चौवालीस परसेंट बाजरा बाजरा का उत्पादन करता है राजस्थान। दूसरे पे है यूपी और थर्ड पे गुजरात। यूपी के पोजीशन याद करना बहुत ज़रूरी है, ख़ासतौर पे यूपी के गवर्नमेंट एग्ज़ाम्स के लिए। चना, इसमें एमपी पहले पोजीशन पे है, पूरे भारत का 46 परसेंट चने का उत्पादन करता है एमपी। दूसरे पे कर्नाटक है, थर्ड पे राजस्थान है।
अब बात करते हैं तिलहन उत्पादन के आंकड़ों की। मूंगफली मूंगफली के उत्पादन में गुजरात पहले नंबर पे है, दूसरे पे है राजस्थान, तीसरे पे है तमिलनाडु। इम्पॉर्टेंट है मूंगफली। फिर बात करते हैं सरसों की, जिसे हम रेप सीड भी बोलते हैं। सरसों के उत्पादन में राजस्थान पहले नंबर पे है, दूसरे पे हरियाणा है और तीसरे पे एमपी है। अगर हम बात कुल तिलहन और कुल दाल के उत्पादन की बात करें तो दोनों में ही MP means Madhya Pradesh number one पे है। कुल तिलहन में एमपी फ़र्स्ट पे है, राजस्थान दूसरे पे है और गुजरात थर्ड पोजीशन पे है। कुल दाल के उत्पादन की बात करें तो एमपी पहले नंबर पे है, राजस्थान दूसरे पे है और थर्ड पे महाराष्ट्र है। बात करते हैं सोयाबीन की। सोयाबीन के उत्पादन में एमपी पहले नंबर पे है, 57 परसेंट पूरे भारत का सोयाबीन का उत्पादन करता है एमपी, दूसरे पे महाराष्ट्र, थर्ड पे राजस्थान। सूर्यमुखी, जिसे हम सूरजमुखी भी बोलते हैं, कर्नाटक पहले नंबर पे है, दूसरे पे हरियाणा है और तीसरे पे आंध्र प्रदेश है। फिर बात करते हैं गन्ना। गन्ना में यूपी पहले नंबर पे आता है, पूरे भारत का इकतालीस परसेंट गन्ना यूपी उत्पादित करता है। दूसरे पे महाराष्ट्र है, थर्ड पे कर्नाटक है। फिर काजू की बात करते हैं। काजू के उत्पादन में महाराष्ट्र पहले नंबर पे है, दूसरे पे आंध्र प्रदेश है और थर्ड पे उड़ीसा। बात करते हैं कपास मीन्स कॉटन। कॉटन के उत्पादन में गुजरात पहले नंबर पे है और दूसरे पे महाराष्ट्र है, थर्ड पे तेलंगाना है। इसमें बहुत कंफ्यूजन होता है कि गुजरात पहले पोजीशन पे है या महाराष्ट्र, तो आप याद रखिएगा गुजरात कपास जो है सबसे ज़्यादा ज़्यादा उत्पादित होती है गुजरात में। जूट बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट है कि पश्चिम बंगाल जो है पहले पोजीशन पे है, पूरे भारत का 75 परसेंट जूट उत्पादित करता है पश्चिम बंगाल, दूसरे पे बिहार और थर्ड पे असम। अब बात करते हैं कुल फलों के उत्पादन में, तो कुल फलों की जब भी बात आए उनके उत्पादन की तो महाराष्ट्र पहले नंबर पे है, दूसरे पे आंध्र प्रदेश है और थर्ड पे गुजरात है। ऐसा ही इम्पोर्टेंट है कुल सब्जियों के उत्पादन में, तो कुल सब्जियों के उत्पादन में पश्चिम बंगाल पहले नंबर पे है, दूसरे पे है यूपी और थर्ड पे बिहार है। फिर बात करते हैं हम कुल फूल। कुल फूल के उत्पादन में तमिलनाडु पहले नंबर पे है, दूसरे पे कर्नाटक और थर्ड पे एमपी है। फिर बात करते हैं टमाटर की, तो टमाटर सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है एमपी में, दूसरे पे कर्नाटक है, थर्ड पे आंध्र प्रदेश है। अनार की बात करते हैं तो ऐसे याद कर लीजिए कि सबसे ज़्यादा कुल फूल के उत्पादन में महाराष्ट्र आ गया है, तो अनार के उत्पादन में भी महाराष्ट्र पहले नंबर पे है, दूसरे पे कर्नाटक है, थर्ड पे गुजरात। फिर अंगूर की बात आती है तो अंगूर में महाराष्ट्र पहले पोजीशन पे है। फिर वैसे ही कि कुल फलों के उत्पादन में महाराष्ट्र नंबर वन पे है, तो अंगूर के उत्पादन में भी महाराष्ट्र नंबर वन पोजीशन पे है, कर्नाटक दूसरे पे है और थर्ड पे तमिलनाडु है।
अब बात करते हैं कुल मसालों के उत्पादन की। तो कुल मसालों के उत्पादन में गुजरात पहले नंबर पे है, दूसरे पे आंध्र प्रदेश है और थर्ड पे एमपी है। पपीते की बात करते हैं तो पपीता सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है गुजरात में, दूसरे पे आंध्र प्रदेश है, थर्ड पे महाराष्ट्र है। नारियल की बात करें तो नारियल का उत्पादन सबसे ज़्यादा ज़्यादा तमिलनाडु में, दूसरे नंबर पे कर्नाटक, थर्ड पे केरल। आम की बात करें तो सभी जानते हैं यूपी पहले नंबर पे उत्पादन में आम के और दूसरे पे है आंध्र प्रदेश और थर्ड पे तेलंगाना। आलू की बात करते हैं तो आलू का उत्पादन यूपी में सबसे ज़्यादा होता है, इकतीस परसेंट पूरे भारत का। पश्चिम बंगाल में दूसरे नंबर पे है उत्पादन में आलू के और बिहार तीसरे नंबर पे। सेब की बात करते हैं तो सेब सबसे ज़्यादा जो उत्पादन होता है वो है जेके मीन्स जम्मू कश्मीर, दूसरे नंबर पे है एचपी मीन्स हिमाचल प्रदेश और थर्ड नंबर पे यूके मीन्स उत्तराखंड में सेब तीसरे नंबर पे सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है। अब बात करते हैं प्याज की। तो प्याज सबसे ज़्यादा कहाँ होता है? महाराष्ट्र में उत्पादन होता है, दूसरे पे कर्नाटक और थर्ड पे एमपी। अभी कुछ न्यूज़ भी चल रही थी, आपने सुना होगा, प्याज का जो है न्यूनतम सामर्थ्य मूल्य नहीं मिल रहा था तो महाराष्ट्र में किसानों ने उसको हल चलवा के खेत में ऐसे ही डाल दिया सारा प्याज। तो प्याज सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र में होता है। केला गुजरात में सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है, दूसरे पे तमिलनाडु और थर्ड पे महाराष्ट्र। अमरूद की बात करें तो अमरूद का उत्पादन सबसे ज़्यादा एमपी मीन्स मध्य प्रदेश में, दूसरे नंबर पे है यूपी अपना उत्तर प्रदेश और थर्ड पे है बिहार। तो दोस्तों ये सारे फैक्ट आपको कई बार लिख लिख कर याद करने पड़ेंगे। ख़ास तौर पे इनमें फर्स्ट पोजीशन तो बिल्कुल भी भूलिएगा नहीं, आप याद करके रखिएगा। और इन सभी रैंक्स में जो क्रम है उसमें यूपी की पोजीशन ज़रूर याद करिएगा, वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है आपके लिए। तो दोस्तों आपके लिए आज इतना ही, और कल मैं आपको बताऊंगा खनिज उत्पादन से रिलेटेड आंकड़े भारत के। तो मिलते हैं आपसे कल एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।